नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। आपका एक बार फिर स्वागत है आपके अपने ही channel the best Gulf job में। मैं आपका दोस्त फिर लेके आऊं बहुत अच्छी इंटरेस्टिंग जानकारी। जैसा कि आप सबको पता है, Arabia की इंटरव्यू चल रही है और टैक्सियों की इंटरव्यू चल रही है। डीटीसी की लास्ट टाइम हमने कराई, तो Arabia टैक्सी में जो भी इंटरेस्टेड हो, लेटेस्ट जिन्होंने लास्ट टाइम इंटरव्यू दी थी उनके बीच में आधे बच्चों के ऑफर लेटर आ चुके हैं, सिलेक्शन हो चुका है और वन बाई वन चल रहा है, क्योंकि क्यों पूरे हिंदुस्तान में इंटरव्यू है। तो जैसे ही इंटरव्यू सबमिट होती है नेक्स्ट स्लॉट आता है। हमारे पास 200 ड्राइवर की रिक्वायरमेंट आई है। Arabia टैक्सी Abu Dhabi में जो Jana chahte ho, मैं बता दूं इसमें फंडा सीधा सीधा है। जो बंदे, जो कैंडिडेट अपने आप को ये समझते हैं अभी उनकी एज 23 कंप्लीट होगी और 45 के बीच की एज है, पासपोर्ट ईसीएनआर ही चाहिए, टेंथ पास, टेंथ का सर्टिफिकेट भी लगेगा। क्यों चाहिए टेंथ का सर्टिफिकेट, उसके लिए अच्छी बात बता देता हूं आपको। जब आप एम्बेसी में वीजा स्टंप कराने जाते हैं तो वहां पे टेंथ का सर्टिफिकेट notary attested होना चाहिए, कोरोना की सेकंड डोज का सर्टिफिकेट भी आपके पास होना चाहिए और आपके पास पासपोर्ट भी होना चाहिए और अपना ड्राइविंग लाइसेंस भी नोटरी अटेस्टेड। सिर्फ दो डॉक्यूमेंट नोटरी अटेस्टेड होने चाहिए, पहला ड्राइविंग लाइसेंस की फोटोकॉपी, दूसरा आपका टेंथ का सर्टिफिकेट। चार डॉक्यूमेंट लगते हैं उमन, कोरोना वैक्सीन, पासपोर्ट, टेंथ का सर्टिफिकेट, ड्राइविंग लाइसेंस, ये चार डॉक्यूमेंट, पांचवी आपकी फोटो लगा लो। उससे एक दिन पहले आपने जिसका अपॉइंटमेंट लेटर आता है वो सीधा गमका मेडिकल कराए दिल्ली में। उसके नेक्स्ट डे आपको, क्योंकि गमका की कई बार तो रिपोर्ट शाम को मिल जाती, नहीं तो नेक्स्ट डे सुबह दस बजे मिल जाती है। जो बंदों की रिपोर्ट आ जाए वो सीधे एम्बेसी में जाएं और अगर एम्बेसडर ने आपका पासपोर्ट रख लिया, आपको बाय कोरियर आपके घर भेज रहे हैं, तो समझो आपका वीजा हंड्रेड परसेंट लग गया। उसके बाद बता दूं, ये तो कैंडिडेट की क्वालिटी होगी, कम्युनिकेशन स्किल अच्छा होना चाहिए और उसको कैंडिडेट को English speaking good, well and good चाहिए। दूसरी बात, सबसे अच्छी बात बता दूं, आप जहां से जाते हैं तो जाते तो आप कमाने नहीं लग जाएंगे, तब तक आपका रहने का खर्चा भी कंपनी उठाती है। कई कंपनियां फूड नहीं देती, पर Arabia आपको बता दूं फूड का 500 दराम अलाउंस देती है आपको। तीन महीने का टाइम देती है, चार महीने भी लग जाते हैं, पांच महीने भी लग जाते हैं, बड़ी बात नहीं है। आप में जितनी क्वालिटी है, जितना अच्छा आप गाड़ी चला सकते हैं, जाते टोए टेस्ट होता है, अमरात आईडी बनती है, मेडिकल होता है, फिर आपका फिजिकल टेस्ट होता है, ये सबके सर्टिफिकेट लगते हैं ड्राइविंग ओपन फाइल के लिए। फिर आप लोकेशनें याद करते हैं, फिर आप ट्राइयां देते हैं, पहले रिवर्स की होती है, फिर ब्रिज की होती है, फिर रोड की होती है। ये ट्राइयां देने के बाद आपको एक अपना ड्राइविंग लाइसेंस मिल जाता है। फिर आपको Toyota की हाइब्रिड गाड़ियां आजकल Camry चलती है हाइब्रिड, Tesla तक टैक्सी में चल रही है दुबई में Tesla गाड़ी।
हाइब्रिड गाड़ी इसलिए बोला जाता है क्योंकि पहले वो चलती है बैटरी पे, फिर उसके बाद बैटरी जब खत्म हो जाती है फिर लेती है फ्यूल, फ्यूल पे चलती है। फ्यूल कंजप्शन कुछ भी नहीं है Arabia में, सीधी बात बता दूं, सीधा Commission है twenty five percent, eight hundred dirham salary है Arabia के लिए। जो भी बंदा मेरे साथ इंटरेस्टेड हो, क्योंकि डायरेक्ट डेलीगेशन इंटरव्यू जूम पे है, घर बैठे आप इंटरव्यू दे रहे हैं, देखो कितनी अच्छी बात है। कहीं जाना नहीं है, कहीं भाग दौड़ नहीं है, अपने शहर में, अपनी तालुका में, तहसील में, अपने जिले में, जहां भी आप रहते हैं, आप नोटोरी अटेस्टेड डॉक्यूमेंट कराएं, मुझे सबमिट करें और अपना जो टोकन मनी जमा करा के आप अपना वीजा अप्लाई कर दें। इतना ही काम है। जिन बंदों के आए हैं उन्हें पता है, जिन बंदों के आ रहे हैं, जो गए हैं उन्हें पता है भी सर का काम कैसा है। ये इतना ही प्रोसीजर है। आपकी इंटरव्यू विद इन डेढ़ महीना भी लग जाता है, दो महीने भी टोटल प्रोसीजर को लग जाते हैं, तो बड़ी बात नहीं है। जो काम करने वाला इंसान है, जिसको पता है भी हंड्रेड परसेंट मेरा काम होना ही होना है, कोई इधर उधर नहीं जाना, तो वो हंड्रेड परसेंट आपका काम होगा। तो जो मेरे दोस्त Arabia में जाना चाहते हो, Arabia में अपना ब्राइट फ्यूचर बनाना चाहते हो, टैक्सी ड्राइवर में जरूरी नहीं आप पूरी साल के लिए बॉन्ड हो गए, पूरी जिंदगी के लिए। दो साल आपने अपनी टैक्सी चलाई है, कंपनी छोड़ो, जहां बड़ी सैलरी मिल रही है वहां मिलो, लाइसेंस तो जेब में आ गया ना। तो यूएई का लेफ्ट हैंड रूल का लाइसेंस तो वर्ल्ड में बहुत सारी कंट्रियों में वैलिड है, जहां जाके आप चला सकते हैं। वीजा आसानी से मिल जाता है आपको। इंप्लॉयमेंट वीजा है, पहले बता दूं जो टैक्सी में जाना चाहते हैं, कोई विजिट फिजिट नहीं है, इंप्लॉयमेंट वीजा इंडिया से ही लग के जाना है आपका। टर्म्स कंडीशन आपके ऑफर लेटर में लिखी रहेंगी। एक अच्छी बात बता दूं, ऑफर लेटर पे होता है bar code, bar code scan करो, पता लगाओ अपने बारे में, जेन्युइन है कि डुप्लीकेट है, ये हंड्रेड परसेंट बता देता हूं, एक मिनट में आपको पता चल जाएगा भी बंदे का काम कैसा है, क्योंकि गूगल तो झूठ नहीं बोलता ना। तो जो भी मेरे दोस्त इंटरेस्टेड हो, नीचे दिए गए नंबरों पे संपर्क करें। जिनकी जलती है जलेगी, नो प्रॉब्लम, और जिन्हें अच्छा लगे वीडियो वो प्लीज शेयर करें, लाइक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अच्छी जानकारी के साथ, तब तक आप अपने दोस्त को दे इजाजत। शुभ रात्रि, शुभ रात्रि, thank you, धन्यवाद दोस्तों।